नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। और सुबह के नौ बज चुके हैं और आज से ये जो वीडियो है आप लोगों को नौ बजे मिलेगा बिहार सिपाही के रिगार्डिंग, जो कि कांस्टेबल और fireman की तैयारी कर रहे हैं और मद्य निषेध उत्पादन विभाग की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और आप भी आंसर देने का यहाँ पर प्रयास करेंगे। तो नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर अपने कीजिएगा सारे के सारे। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि दोस्तों निम्न में से कौन सा यहाँ पे निसंकोच शब्द से प्रयुक्त संस्कृत उपसर्ग है। तो निसंकोच में प्रयुक्त जो उपसर्ग लगा है वो नी लगा है। क्या लगा है? नी लगा है। देखिए उपसर्ग का अर्थ क्या होता है? उपसर्ग का अर्थ होता है उप प्लस सर्ग, यानी कि उप मतलब होता है समीप और सर्ग मतलब सृष्टि करना, है ना। तो समीप का सृष्टि करना अर्थात किसी शब्द में समीप आकार जो है नया शब्द बनना। तो नी के साथ यहाँ पे उपसर्ग बना है, शब्द का निवारण हो रहा है, निपात, नियोग तथा निषेध। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे क्या कर लेंगे, C is the right answer. चलिए सवाल नंबर दो पे कहते हैं कि प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है। तो ये 1936 में लिखा गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। और इसका नाम है दोस्तों, जी हाँ, it's a सी, यानी कि मंगलसूत्र। नोट कर सकते हैं, आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। देखिए तत्सम शब्द, तत्सम शब्द विकल्पों में से अगर हम देखें तो ये उलुक जो है ये तत्सम वर्ड है। तत्सम शब्द जो है संस्कृत के मूल शब्दों का त्यों है ना, त्यों का त्यों, मतलब तत्सम का मतलब क्या होता है, त्यों का त्यों, त्यों का त्यों, है ना, ये याद रखिएगा, कभी भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ये प्रयोग हिंदी में किया जाता है इसका। और देशज जो शब्द होता है इसकी उत्पत्ति का स्रोत जो है स्पष्ट नहीं होता है। तद्भव जो होता है, तद्भव शब्द का उत्पत्ति तत्सम शब्द से होता है। तो तत्सम इसमें पूछा गया है, इसलिए ध्यान रखिएगा, मैंने तीनों चीज बता दी, तत्सम, तद्भव और देशज। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर कर लीजिए, उलुक जो है एक तत्सम शब्द का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है कि सम्मुख का विलोम क्या होगा। देखिए एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेगा कि विलोम और जो समानार्थी शब्द होते हैं यानी कि पर्यायवाची शब्द होते हैं वो भी पूछ सकता है एग्जाम में। तो सम, सम्मुख का विलोम यहाँ पे होगा विमुख, है ना, उल्टा। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे पांच पे, अकल पर पत्थर पड़ना एक मुहावरा है, इसका अर्थ क्या है। देखिए दसवीं कक्षा के आधार पे ये नए सिलेबस के आधारित ये प्रश्नोत्तर है, यहाँ पे इस सेट में दिया गया है, तो आप लोग भी अच्छे से आंसर इसका करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो अकल पर पत्थर पड़ना, इसका मुहावरे का अर्थ क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। जी हाँ, बुद्धि भ्रष्ट हो जाना, तो सी उत्तर कर लीजिएगा यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे आम बोलचाल की भाषा में जो सांकेतिक रूप से इसका भाव प्रकट होता है ये बुद्धि का भ्रष्ट होना। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सिक्स पे, आंसर कर लीजिएगा।
कामायनी किसकी रचना है? तो ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में पहले भी, तो Jaishankar Prasad is the correct answer, note कर लीजिएगा। सात पे को चलते हैं। शुद्ध वर्तनी, देखिए वर्तनी जो होता है ना, यहाँ पे किसी भी चीज, किसी भी शब्द का शुद्धिकरण मतलब शुद्ध उसका शब्द क्या होगा, तो शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, इसमें से कौन जो है सही लिखा गया है। जो प्रतिष्ठा लिखा गया है दोस्तों यहाँ पे ये बिल्कुल सही लिखा गया है, ये जो प्रतिष्ठा का लेखन है ये सही है। सवाल नंबर आठ पे चलते हैं। धरती का पर्यायवाची शब्द क्या है? धरती का पर्यायवाची शब्द है जी हाँ अचला, नोट कर सकते हैं, D is the correct answer. ठीक है, धरती अचला, अचला मतलब कि धरती को ही कहते हैं कि उसका है पर्यायवाची शब्द। विलोम पूछ लिया यहाँ पे, एक हमने पर्यायवाची शब्द पूछ लिया। क्वेश्चन नंबर नाइन, इधर उधर घूमता हुआ सन्यासी, इस वाक्यांश का एक शब्द में उत्तर देना, यानी कि आप लोग को एक सेंटेंस को एक वाक्य एक शब्द में बताना है। ठीक है, तो इधर उधर घूमता हुआ सन्यासी को क्या कहते हैं हम लोग? जी हाँ, इसको कहते हैं परिवार्जक। क्या कहते हैं? परिवार्जक। नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं दस पे दोस्तों, आंसर करेंगे। निम्न में से तत्सम शब्द, देखिए दूसरा क्वेश्चन तत्सम से पूछ लिया गया यहाँ पे। तो परीक्षा जो है शब्द यहाँ पे एक तत्सम शब्द है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। तत्सम किसको कहते हैं? वे शब्द जो कि संस्कृत शब्दों के मूल रूप में हिंदी में प्रयुक्त हो उसको हम लोग तत्सम शब्द कहते हैं। तो ये परीक्षा जो है इसका आंसर सही होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। Select the antonym of the given word. Savage, savage का मतलब होता है दोस्तों जंगली, ठीक है, या फिर वहशी, दरिंदा, ठीक है। तो इसका जो है आप लोगों को बोलना है एंटोनिम, यानी कि यहाँ पे समानार्थी शब्द, ठीक है। तो अंग्रेजी में आप बताना आपको यहाँ पे, तो अगर आप यहाँ पे सिविलाइज्ड कहेंगे, ठीक है, तो सिविलाइज्ड का यहाँ पे मतलब होता है सभ्य, तो सॉरी एंटोनिम यानी कि उल्टा वर्ड होता है, विपरीत शब्द होता है इसका, ठीक है। तो सेवेज यानी कि जंगली, वहशी, और सिविलाइज्ड यानी कि सभ्य, तो आंसर यहाँ पे हम डी कर लेंगे, ठीक है। एंटोनिम यानी कि विपरीत वर्ड, अपोजिट वर्ड होता है। ओके, अग, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह पे आंसर कर लीजिएगा। Select the most appropriate word to the fill in the blank, ठीक है। तो यहाँ पे इस फिल इन द ब्लैंक्स पे जगह पे भरना इन चार ऑप्शन में से, he is six feet high, long, tall या फिर शॉर्ट। तो अगर सही वर्ड का हम चयन करें यहाँ पे, तो कोई भी व्यक्ति लंबा हो तो उसकी लंबाई को बताने के लिए हम लोग टॉल का उपयोग करते हैं दोस्तों। He is six feet tall, ठीक है, व्यक्ति के बारे में जब भी बात हो, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। हाई का प्रयोग खासकर निर्जीव वस्तुओं के लिए करते हैं, उसकी ऊंचाई बताने के लिए करते हैं, ठीक है, ये दोनों ध्यान रखिएगा। ये अगर निर्जीव चीजों के बारे में बताता तो यहाँ पे हम हाई बताते, बट यहाँ पे किसी पर्सन के बारे में बताया जा रहा है ही बोल के, इसलिए हम लोग टॉल बोलेंगे यहाँ पे। Select the correctly spelled word, अब देखिए यहाँ भी एक इंग्लिश में भी एक आ गया यहाँ से क्वेश्चन, तो यहाँ से आंसर क्या कर लीजिएगा 13 का, जी हाँ, इट्स अ ब्यूरोक्रेसी, जो कि ये वर्ड लिखा गया है ये एक सही वर्ड है आपका यहाँ पे लिखा गया है ब्यूरोक्रेसी, मतलब इसका सही spelling B U R E A U C R A C Y, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 पे दोस्तों। देखिए, select the option that means the same as the given items. तो यहाँ पे बताना है कि, अ, जो, जो एक आइटम दिया गया है once in the blue moon, once in a blue moon, अब इसका एक सही जो है वाक्यार्थ क्या होगा। तो वंस इन ब्लू मून का मतलब होता है यदा कदा, है ना, इनफ्रिक्वेंटली जिसको कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे। तो ये आंसर आप लोग कह सकते हैं B is the right answer यहाँ से, ठीक है। दोस्तों कुछ क्वेश्चन आपको इस तरह से देखने को मिलेंगे जिसमें कि आपको पोयम दिया रहेगा या पैरा दिया रहेगा और उसके आधार पे कुछ क्वेश्चन आर होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, each morning as a, as I go to school if I am, I am not too late I stand to watch beggar man beside the temple gate, he always sit in the same place he has now here to live, he sit and the clank his beginning ball and the cries to all to give, I must not mock his cry, he has no friend to keep him good. अब यहाँ पे जो बोला गया है कि इस आप पोएम को पढ़ लिया आपने यहाँ पे, ओके, और आगे भी है, and tidy that way the can not see city dome and the clear blur sky behind, he can not see me stand because that beggar man is blind. एक पोयम है और यहाँ पे ये शब्दों को यहाँ पे समझिएगा, पढ़ पढ़ के इसको। आप लोगों को इंग्लिश अगर थोड़ा सा वीक भी है तो एक बार रीड डाउन करने का कोशिश कीजिएगा, है ना। तैयारी इसी तरह होती है, जब किसी चीज़ को आप बार बार पढ़ते हैं वो आपको ध्यान में आता है कि उस तरह से उसका आंसर करना है, ठीक है। And though his voice is the horses and the lord and the thought he can not see, God loves the poor old beggar man as much he loves me. तो ये जो पोएम है इसमें बोला जा रहा है कि एक ही क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे कि the speaker watches the blind beggar sitting near the temple when he goes to. अब ये पोएम में सिर्फ एक ही बात बोल-, पूछा गया है कि वो कहाँ जाने के लिए बोल रहा है, व्हेन ही गोज टू कहाँ पे, तो बिल्कुल यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा वो स्कूल जाने की बात कर रहा है, शुरुआत में ही बोला गया था, जी हाँ, ये कहाँ जाने की बात कर रहा है, तो school. Each morning I go to school, तो यहाँ जाने की बात हो रही है, उसके ऊपर पूरा ये पोएम लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 पे दोस्तों, ये हो गया 16 पे चलते हैं। देखिए मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है और ये दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर ए का वैल्यू 128 है, बी का वैल्यू 130 है और सी का वैल्यू 132 है, तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ये जो है एक फॉर्मूला है, ठीक है। ये इस किस फॉर्मूले पे इस पे जो वैल्यू रखेंगे तो इसको कैलकुलेट करके इसका मान ज्ञात करना आपको, ठीक है। तो A cube plus B cube plus C cube का formula minus three A B C, अगर जब भी ऐसा रहे तो इसका फॉर्मूला क्या होता है याद होगा आप लोगों को, हाफ A plus B plus C into A minus B का होल स्क्वायर है ना, और प्लस बी माइनस सी का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। ये आपका फॉर्मूला हो गया, समझ गए। A half into A plus B plus C into A plus B का होल, ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। अब जब इस पे आप पुट डाउन करेंगे इसको तो जो वैल्यू निकल कर आएगा वो कितना आएगा, 4680। इसको कैलकुलेट कीजिएगा आप लोग, खुद से भी बनाने का प्रयास कीजिएगा। तो आंसर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, D is the right answer, note कर लीजिएगा। लेकिन सवाल नंबर 17 पे चलते हैं। किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल 1176 सेंटीमीटर स्क्वायर है। देखिए सेंटीमीटर स्क्वायर यानी कि आपका क्षेत्रफल का जो, जो माप दिया गया है, इकाई दिया गया है, वो इस होता है, मीटर स्क्वायर होगा या सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, ऐसे कुछ होगा। यदि आधार एवं संबंधित ऊंचाई का अनुपात थ्री इज टू फोर है, यहाँ पे आधार यानी कि बेस और आपका हाइट का रेशियो दे दिया गया है, तो त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करना है कि व्हाट इज द हाइट. तो त्रिभुज का आधार मान लीजिए कि थ्री एक्स है और इसका ऊंचाई फोर एक्स है और इसका रेशियो में दिया गया एक्चुअली, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, हाफ इंटू आधार गुने ऊंचाई, है ना, यही होता है ना, half into L into B, ठीक है। तो एल यानी कि आपका लंबाई यानी कि आपका जो ऊंचाई हो गया, हाइट हो गया, ठीक है, और बी यहाँ पे आपका आधार हो गया, यही होता है। तो हमें पता है इसका क्षेत्रफल कितना दिया है, ग्यारह सौ छिहत्तर is equal to half into three x into four x. अब यहाँ से चार तीन बारह और ये कट जाएगा यहाँ से मान लीजिए दो से, तो छः एक्स स्क्वायर, छः एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू ग्यारह सौ छिहत्तर, यही हुआ। तो x square is equal to छः से काट दिया जाएगा तो एक सौ छियानवे आएगा, वन नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो x square is equal to one ninety six आया, तो एक्स का वैल्यू फोर्टीन, क्योंकि फोर्टीन का स्क्वायर कीजिएगा तो वन नाइन्टी सिक्स होता है, है ना। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू निकल के आ जाएगा फोर्टीन, यानी कि आपका एक्स निकल गया। तो एक्स निकल गया तो यहाँ पे पुट कर दीजिए थ्री इंटू फोर्टीन और यहाँ पे फोर इंटू फोर्टीन, तो आपका यहाँ पे निकल जाएगा या ऊंचाई निकल जाएगा फोर इंटू फोर्टीन, ये वाला आंसर हो जाएगा। तो चौदह जो के छप्पन, तो छप्पन यहाँ पे अगर आंसर दिया है तो C is the right answer. Simple से सवाल आएंगे, मैथमेटिक्स से भी ऐसा कोई टफ नहीं रहेगा। देखिए यदि दो भाई तनु और मनु की वर्तमान आयु का अनुपात थ्री इज टू फाइव है, ठीक है, ये देखिए एज वाला है, तो इसको हम लोग थ्री इज टू फाइव में लिखें। इसका आप लोग एलसीएम जब निकाल लेंगे यहाँ पे तो अंतर जो निकलेगा एक्चुअली दो आएगा, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि बारह वर्ष के पूर्व यानी पहले मनु की आयु कितनी थी यदि उसकी वर्तमान आयु का अंतर तीस है। तो अभी वर्तमान आयु का अंतर दो है, मतलब पाँच में से तीन जाएगा दो है, और ये कितने के बराबर है, तीस के बराबर है।
तो एक अगर हम निकालें तो ये पंद्रह हो जाएगा। हम्म ये इसके अंतर एक पे निकाले तो इसका पंद्रह हो जाएगा दोनों की। तो तनु का वर्तमान आयु, तनु का वर्तमान आयु तीन है, ठीक है, तो तीन इंटू पंद्रह निकल जाएगा हमारा पैंतालीस वर्ष। और मनु का वर्तमान आयु पाँच इंटू पंद्रह, क्योंकि पाँच मनु का है, ठीक है, ये रेशियो में दिया गया है इसलिए निकाल रहे हैं, तो ये पचहत्तर हो जाएगा। तो अतः बारह वर्ष पहले है ना मनु की आयु, तो बारह वर्ष पहले यानी कि पचहत्तर में से बारह घटा दीजिए, है ना, तो तिरसठ साल का था वो, ठीक है, तो आंसर यहाँ पे तिरसठ हो जाएगा, C is the right answer. सवाल ये है, आगे देखते हैं, यदि कोई व्यक्ति एक समान हानि के बजाय चार परसेंट लाभ पर बेचता है तो उसे पहले विक्रय मूल्य से बीस रुपये अधिक प्राप्त होता है, तो क्रय मूल्य क्या होगा। यहाँ भी सिंपल सा सवाल है, जब भी ऐसा कुछ हो कि जो लाभ है किसे बेच रहा है, समान हानि पर बेच रहा है, ठीक है, तो चार परसेंट प्लस चार परसेंट इज इक्वल टू बीस रुपया। चार परसेंट का लाभ पर बेचता है तो पहले विक्रय मूल्य से बीस रुपए का अधिक प्राप्त होता है, तो उसका क्रय मूल्य निकालना है, सिंपल सी बात है। तो भाई अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो आठ परसेंट इज इक्वल टू बीस रुपया और एक परसेंट निकाल लेंगे यहाँ से तो बीस बटे आठ रुपया, ठीक है। तो क्रय मूल्य क्या होता है हमारा, हंड्रेड परसेंट में अगर निकाले तो जो हमारा विक्रय मूल्य है यानी कि जो हमारा एक रुपया पर निकला है वो बीस बटे आठ है, उन्हें हंड्रेड कर लीजिए तो ये हो जाएगा दो सौ पचास रुपया, तो ये निकल के आ जाएगा सी, तो यहाँ से आंसर ये हो जाएगा। सवाल नंबर बीस पे चलते हैं। देखिए निम्न डेटा समुच्चय के माध्यमिका और बहुलक क्या होगा। तो यहाँ पे दिया गया जो आंकड़ा है हमारा, ये जो ये जो सीरीज दिया गया है, तो इसमें बोल रहा है कि इसको पहले आरोही क्रम में सजा लीजिए। तो देखिए ट्रिपल सेवन है तो ये तो सबसे छोटी इकाई, यहाँ पे तीन तीन मतलब तीन को सात हो जाएगा, फिर उसके बाद दस उससे बड़ा, फिर उसके बाद सोलह उससे बड़ा, सत्रह है, ठीक है, उससे बड़ा फिर इक्कीस है, और उसके बड़ा फिर बाईस है, और उसके बाद फिर चौवन है। तो ये हो गया। तो माध्यमिका जो निकालते हैं हम लोग, माध्यिका निकालते हैं, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, एन प्लस वन बटे टू ये निकलता है। तो इसमें पहला जो हमारा एन यानी कि जो कितने अंक हैं, तो ये काउंट कर लीजिए, टोटल नौ है, तो नौ लिख दीजिएगा एन का वैल्यू, और प्लस वन बटे टू तो ये निकल जाएगा दस बटे पाँच, यानी कि पांचवा अंक होगा। तो पांचवा अंक इसमें से कौन सा है, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि सोलहवां जो है ये हमारा पांचवा अंक है। तो जब भी माध्यमिका और बहुलक निकालना है, है ना, जो भी, तो आपको ध्यान में रखना होगा, पहले आरोही क्रम में सजा लीजिए उसको, ठीक है। और बहुलक क्या होता है, बहुलक ऐसी संख्या होती है जो कि अवलोकन के समूह में सबसे ज्यादा बार दोहराई जाती है। तो बहुलक इसमें क्या है, सोलह और सात है भाई, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है।
सवाल नंबर चलते हैं दस इक्कीस पे दोस्तों। दस आदमी या अठारह लड़के किसी काम को पंद्रह दिन में करते हैं तो पच्चीस आदमी और देखिए यहाँ पे या दिया है और यहाँ पे और दे दिया है, मतलब कि ये काम को या तो दस आदमी करेगा या तो अठारह लड़के करेगा, तो पंद्रह दिन में खत्म कर सकता है। पच्चीस आदमी और पंद्रह लड़के मिल के कर रहे हैं तो उसे दुगना काम कितने दिन में कर सकेगा। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला याद होगा आप लोगों को, M one D one upon W, M two D two upon W two. तो इस फॉर्मूले पे निकालेंगे तो ये आंसर आपका नौ दिन आ जाएगा दोस्तों। इसको निकालिए, कैलकुलेट कीजिएगा, खुद से नहीं बनेगा तो बताइएगा, इसका सॉल्यूशन भी बताया जाएगा आगे चल के। ओके, सवाल यहाँ पे है दोस्तों कि क्वेश्चन नंबर बाईस है, अनिल जो है एक लॉटरी जीती और उसके इनामी राशि एक बटे तीन के भाग में उसे मिलता मिलता है। छः हजार रुपये जो कि एक सौ एक बटे छवां भाग है दान कर देता है। लॉटरी की कीमत क्या थी? माना कि लॉटरी की कीमत आप एक्स मान लीजिए, है ना, और अनिल जो है उसको प्राप्त राशि कितना है उसके पास, तो ये एक बटे तीन एक्स हो जाएगा, हम्म, है ना, एक बटे तीन हो जाएगा ना, यहाँ पे एक सौ तीन, एक, एक बटे तीनवा भाग उसको प्राप्त होता है। तो, तो भाई अगर दोनों को हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करें, एक बटे तीन एक्स और इंटू वन बटे छः, ये भी आपका भाग उसी को मिलता है और इस कितने बराबर है, छः हज़ार के बराबर है। तो एक्स का वैल्यू यहाँ से निकल जाएगा, है ना, एक्स का वैल्यू यहाँ से निकल के आएगा कितना, यहाँ एक लिख one zero eight zero zero zero, यही होगा, छः अठारह और बारह, बारह नवा एक सौ आठ, ठीक है। तो ये इस तरह से आपका ये आंसर हो जाएगा, D is the right answer, ठीक है। चलिए सवाल है कि यहाँ पे कि आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करना है यहाँ पे, तो इसको क्या करना है, पहले आरोही क्रम में सजा लेना है। तो आरोही क्रम में सजाएंगे तो एक दो दो तो यहाँ पे आप लोगों को सेम है, उसके बाद ये भी आपका यहाँ पे सेम है, हम्म, फिर उसके बाद एक बटे दो, एक बटे दो, ये दोनों सेम है यहाँ पे, फिर एक है फिर दो है, यही सबसे एक आरोही क्रम सजेगा इसका। तो कैसे लिख सकते हैं इसको, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक बटे दो की जो आवृत्ति है वो सबसे अधिक है, यानी बहुलक क्या हो जाएगा, बहुलक यानी सबसे ज़्यादा है, तो इसमें सबसे ज़्यादा देखा जाए तो दोस्तों एक दो और तीन जो है इसका ज़्यादा, ये एक बटे दो आंसर हो जाएगा। वैसे तो वैसे तो आरोही क्रम में सजाने का तरीका मैंने आपको बता दिया, पहले सबसे छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा, तो यहाँ पे सबसे छोटा एक बटे दो ही है, एक बटे दो एक बटे दो तीन बार है यहाँ पे, और तीन बटे चार दो बार है, लेकिन इससे बड़ा है, तो ये बहुलक आपका ये होगा जो कि आरोही क्रम में सबसे पहला होगा और सबसे ज़्यादा होगा। आंसर यहाँ पे हम बी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं चौबीस पे दोस्तों, ग्यारह सदस्यों की एक क्रिकेट टीम ने औसत तेईस रन बनाए, यदि पहले खिलाड़ी ने एक सौ तेरह रन बनाए तो अन्य खिलाड़ियों की औसत रन ज्ञात कीजिए।
ग्यारह खिलाड़ियों का औसत रन तेईस है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। ग्यारह खिलाड़ियों का कुल रन कितना हो जाएगा, तो ग्यारह गुने तेईस हो जाएगा, तेईस खिलाड़ी है ना, तो ये निकल के आ जाएगा दो सौ तिरपन, ठीक है। अच्छा, पहले खिलाड़ी का रन जो है एक सौ तेरह था, ये आपको पता है, और दस बाकी जो बचे दस का, तो दस खिलाड़ियों का कुल रन कितना हो जाएगा, तो दो सौ तिरपन में से एक सौ तेरह घटा दीजिए तो आएगा एक सौ चालीस। ये बाकी जो दस खिलाड़ी हैं उनका ये रन स्कोर है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो दस खिलाड़ियों का औसत रन पूछा है, तो दस खिलाड़ियों का औसत रन एक सौ चालीस बटे दस कर लीजिएगा, तो चौदह रन, तो चौदह रन यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन है यहाँ पे कि 28 मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार मैदान का समतल करने की लागत क्या होगी यदि 125 रुपये प्रति वर्ग मीटर उसका शुल्क है। सिंपल सा सवाल है यहाँ पे, पाई आर स्क्वायर होता है क्षेत्रफल, ठीक है, किसी भी वृत्ताकार क्षेत्र का। तो अब इसमें आपको पाई का वैल्यू पता है, ठीक है, इंटू यहाँ पे हमें क्या पता है 28 मीटर व्यास है, व्यास तो त्रिज्या कैसे निकलेगा, अट्ठाईस बटे दो कर देंगे, यही होता है ना, आर बाई टू हमारा जो हो जाएगा तो त्रिज्या निकल जाएगा, डी बाई टू हो जाएगा तो त्रिज्या निकल जाएगा, तो पाई आर हो गया हमारा, और इसको वैल्यू करके हम लोग निकाल देंगे यहाँ से चौदह हो जाएगा, तो चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है, तो बाईस बटे सात इंटू एक सौ छियानवे ये हो जाएगा, और इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो छः सौ सोलह आएगा वर्ग मीटर। लेकिन समतल करने में कुल लागत कितना लग रहा है, एक सौ पच्चीस रुपया, तो छः सौ सोलह गुने एक सौ पच्चीस कर दीजिएगा, इसको जब कैलकुलेट कीजिएगा तो सतहत्तर हजार रुपया आएगा, तो ये आंसर हो जाएगा। सवाल अब चलते हैं अगले, यहाँ साइंस की तरफ, साइंस का क्वेश्चन है ये, आंसर करेंगे। देखिए क्वेश्चन है यहाँ पे कि अभिक्रिया H two O plus H C L जो है रिएक्शन करके H three ion, H three O ion plus chlorine ion जो है ये जल का आचरण करता है, जो इसका बिहेवियर है, तो कैसा होगा इसका आचरण कैसा होगा ये पूछ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो है आपको आंसर यहाँ पे करना होगा, ये एक भस्म जैसा आचरण देगा, ठीक है। अब यहाँ पे इस अभिक्रिया में एच टू ओ जो है भस्म जैसा कार्य कर रहा है। एच टू ओ क्या है, सार्वभौमिक विलायक होता है। एच टू ओ में हाइड्रोजन बंध पाए जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा, जल ये जो है ना इसमें एच टू ओ जो है उसका क्वथनांक अधिक होता है क्योंकि उसमें हाइड्रोजन का बंध पाया जाता है, इसलिए जो है ये क्या करेगा, बिल्कुल भस्म की तरह कार्य करेगा। तो आंसर बी कर लेंगे। दोस्तों अपचायक वह पदार्थ है जो, तो आंसर कर लीजिएगा, जिसमें कि इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है उसको हम लोग अपचायक कहते हैं, ठीक है। देखिए ऑक्सीकारक क्या होता है और एक आपका अवकारक क्या होता है। ऑक्सीडाइजिंग, ऑक्सीडाइजिंग वैसे परमाणु या अणु होते हैं जो कि आयन जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं तथा अर्थात वैसे पदार्थ जो कि दूसरे पदार्थों का ऑक्सीकरण करते हैं, तो उसको हम लोग ऑक्सीकारक कहते हैं। और अवकारक जिसको रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं, तो वो भी ध्यान रखिएगा, वैसे परमाणु अणु या फिर आयन जो कि इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, तो यहाँ से आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, जो कि दूसरे पदार्थ का अवकरण होता है ये, तो ये अवकारक कहलाता है। लेकिन यहाँ पे अपचायक पूछा है तो इलेक्ट्रॉन का त्याग करने वाला, इलेक्ट्रॉन का त्याग करने वाला यानी कि वैसे परमाणु अणु जो कि आयन जो कि इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है उसको हम लोग कहते हैं रिड्यूसिंग एजेंट, अवकारक, ठीक है। उपचायक, अपचायक और अवकारक एक ही चीज हो गया यहाँ पे, तो आंसर यहाँ पे हम बी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 28 पे दोस्तों, सहसंयोजकता क्या है? सहसंयोजकता में दोनों परमाणुओं द्वारा इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है। तो ये तो आंसर यहाँ पे अगर देखें तो आपका ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल कैलकुलेशन सही है, B is the right answer, note कर लीजिएगा यहाँ से। सहसंयोजक बंधन तीन प्रकार के होते हैं, देखिएगा क्वेश्चन ये भी पूछ लेगा कभी कितने प्रकार होते हैं, एकल सहसंयोजक बंधन, द्विक सहसंयोजक बंधन और त्रिक सहसंयोजक बंधन, ठीक है। तो ये आंसर तीन बता दीजिएगा कभी भी पूछेगा तो। द्रव्यमान जो है संरक्षण का नियम सत्य नहीं है, तो द्रव्यमान संरक्षण नियम जो है रेडियो एक्टिव परिवर्तन के लिए सत्य नहीं होता है, ये कथन यहाँ पे सही है, ठीक है। तो ये यहाँ पे होता है लिखा गया है, तो नहीं पूछा गया है, इसलिए रेडियो एक्टिव परिवर्तन जो है ये कभी भी आपका द्रव्यमान संरक्षण के लिए सही नहीं है, ठीक है। तो आंसर ए हो जाएगा यहाँ पे सीधे। सवाल नंबर तीस पे चलते हैं, आवेश या फिर द्रव्यमान का मान बढ़ते हुए क्रम में बताएं। चलिए ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में। और देखिए एक एक क्वेश्चन पे थोड़ा सा काम कीजिएगा तो आपका एग्जाम अच्छा जाएगा। ये दसवीं की कक्षा के आधार पर सारा सिलेबस इस बार पैटर्न जो है देगा, तो ये सारे क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे, ठीक है। ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव होता है एग्जाम में, तो आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा, it's a D is the right answer, ठीक है। ये जो है आपका क्रम सही होगा यहाँ पे, जो कि जैसे जैसे ये आयन छोड़ता है अपना, वैसे आवेश जो है यहाँ पे बढ़ते क्रम में इनका ये क्रम सही है यहाँ पे, ओके। निम्न में से किस वैज्ञानिक ने वर्ण लेखन क्रोमेटोग्राफी की खोज की है? क्रोमेटोग्राफी, देखिए यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा, इट्स ए ट्वेट, ठीक है। ट्वेट नामक एक वैज्ञानिक हैं, इन्होंने वर्ण लेखन की खोज की है। मिश्रणों को अलग करने की एक प्रमुख विधि होती है वर्ण लेखन, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए, वर्ण लेखन जो है ये विधि में किसी भी मिश्रण में पदार्थ का अधिशोषण क्षमता के आधार पर ही किया जाता है, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पे एक समीकरण दिया गया है, सी एच टू बॉन्ड है सी एच, और फिर एक बॉन्ड बना है C H is equal to C H two, ठीक है। तो ये जो है पूछ रहा है कि इसमें कितने सिग्मा बंध है, तो एकल बंध में एक सिग्मा जो होता है ना ये बंध होता है, और द्विक बंध में एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या कर लीजिएगा दोस्तों, जी हाँ, टोटल यहाँ पे नौ बनेगा, ठीक है। चलिए ये ध्यान में रखिएगा इसको। सवाल नंबर तैंतीस पे चलते हैं, किसी भी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या होगी।
बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा, किसी भी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या दो होती है, या ऑर्बिटल में केवल दो ही इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं इसलिए। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं थर्टी फोर पे। कुलाम नियम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कुलाम के नियम के अनुसार अगर हम देखें दोस्तों तो गतिशील आवेशों पर लागू नहीं होता है, इसलिए आवेश यानी कि जो चार्ज होता है वह गुण जिसके कारण पदार्थ विद्युत और चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है या अनुभव करता है, ये इलेक्ट्रॉन की कमी वस्तु का धनावेशित करती है। तो यहाँ से आप लोग आंसर कर सकते हैं, यह नियम जो है गतिशील आवेशों पर भी लागू करता है। तो B is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं पैंतीस पे दोस्तों। कोई ऑप्टिशियन शक्ति है ना, कोई ऑप्टिशियन शक्ति जो कि माइनस फाइव डायप्टर है, निर्देशित करता है कि संगत लेंस कैसा होना चाहिए। तो ये बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा, ये दो मीटर जो है आपका फोकस दूरी का अवतल लेंस है ना, ये होना चाहिए। तो ये आंसर सी कर लीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। पी का आप लोग जानते हैं कि मतलब जो आपका डायप्टर जो दिया गया है ये शक्ति है पॉइंट फाइव माइनस में है डायप्टर, तो ये मीटर में इसका आंसर होता है। तो पी इज इक्वल टू क्या होता है भाई, हाफ फोकस होता है, मतलब वन बाई फोकस होता है, तो इसमें वैल्यू रख दीजिएगा तो ये माइनस टू मीटर आएगा। तो माइनस जब टू मीटर आएगा तो ये दो मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस होना चाहिए, तभी ये बनेगा। सवाल नंबर चलते हैं छत्तीस पे, निम्न में से कौन सी राशि अदिश है? तो आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे इट्स अ बी, विस्थापन, ठीक है, एक अदिश राशि है, ठीक है, यहाँ से नोट कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट है कि ध्वनि का वेग एवं परम ताप से क्या संबंध है? तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, जो आ, ये होता है, ये आ, ये परम ताप जो है टेम्परेचर के व्युत्क्रमानुपाती होता है यह रूट के। तो यहाँ पे आंसर हम क्या कर लेंगे, डी, ठीक है, D is the correct answer, आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस पे दोस्तों, 25 हॉर्स पावर शक्ति की एक फ्रीएट कार जो कि 40 किलोमीटर प्रति घंटा की एक समान गति से चल रही है, तो इंजन द्वारा गति की दिशा में लगाया गया बल क्या है? जी हाँ, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे शक्ति क्या होता है, बल इंटू वेग होता है। शक्ति का फॉर्मूला क्या होता है, बल इंटू वेग होता है, यानी कि एफ इंटू वी होता है। तो यहाँ पे जब आप 40 किलोमीटर का जो है ये आप लगाएंगे इस पे बल यहाँ पे, तो सॉरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की एक समान गति से चल रही है, तो इंजन द्वारा गति की दिशा में लगाया गया बल निकालना, यानी कि एफ निकालना अपने को, है ना। पी भी पता है आपको 25 हॉर्स है ना, तो इस पे फार्मूला पे सेट कीजिएगा तो सोलह सौ अठहत्तर दशमलव पाँच आएगा।
ठीक है, ये न्यूटन में आएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या कर लीजिएगा आप लोग, इट्स अ डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, D is the right answer. सवाल नंबर उनचालीस, यदि दो आवेशों के बीच की दूरी दोगुना कर दिया जाए तो लगने वाला बल हो जाता है। दो आवेशों के बीच की दूरी दोगुनी कर दी जाए तो लगने वाला बल एक बटे चार गुना हो जाता है। C is the correct answer. ठीक है, यहाँ से आप नोट कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं चालीस पे, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है? मनुष्य जो है, स्वस्थ मनुष्य जो है, उसके लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, ये स्वस्थ मनुष्य की है। और अगर अधिकतम दूरी की बात करें, अधिकतम की, तो वो इनफाइनाइट होना, तो ये भी ध्यान रखिएगा। स्वस्थ मनुष्य के लिए स्पष्ट दूरी की अधिकतम दूरी अनंत होती है। ठीक है, मनुष्य की आंख का जो कॉर्निया होता है प्रकाश के नेत्र में प्रवेश करता है, इसलिए रक्त कणिकाएं नहीं होती हैं, इसका रंग उजला होता है। ठीक है, सवाल नंबर इकतालीस पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे नोट कर लेंगे। 10 किलोग्राम द्रव्यमान के एक निकाय को 5 मीटर पर सेकेंड के वेग से क्षैतिज सतह पर चलाया जाता है। यदि द्रव्यमान दोगुना हो जाता है तो घर्षण बल क्या होगा? तो बिल्कुल ये एक फॉर्मूला है आप लोगों का, याद रखना होगा। F is equal to, F is equal to क्या होता है, तो न्यूटन, म्यू न्यूटन। ठीक है, अब म्यू जो है, न्यूटन जो है, न्यूटन क्या होता है, तो म्यू इंटू न्यूटन होता है एम इंटू जी। ठीक है, और जो एफ होता है हमारा वो क्या होता है, समानुपाती होता है या द्रव्यमान के। तो यहाँ पे F two upon F one, F one upon two F two is equal to M one upon M two निकालेंगे, तो जो एफ टू निकलेगा वो दुगना होगा एफ वन के, तो क्या हो जाएगा आंसर यहाँ पे, दोगुना हो जाएगा। B is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं बयालीस पे। दो एम्पियर की धारा 50 ओम प्रतिरोध से एक मिनट तक प्रवाहित होती है, तो प्रतिरोध में कितनी ऊष्मा होगी? यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इनमें से उत्तर कोई नहीं होगा, क्योंकि जब दो एम्पियर की धारा 50 प्रति प्रतिरोध से, 50 ओम प्रतिरोध से एक मिनट तक प्रवाहित होगी तो प्रतिरोध की उत्पन्न ऊष्मा जो होगी ना 12000 जूल होगी। ठीक है, तो वो कैसे निकलेगा भाई, तो एक फॉर्मूला होता है I square into R into T, ये ऊष्मा का जो है फॉर्मूला होता है। तो जब इस पे रखेंगे 50 और एक मिनट के लिए तो ये हो जाएगा, और यहाँ पे प्रतिरोध क्षमता, यहाँ पे विद्युत धारा जो है वो कितना है भाई, टू का स्क्वायर कर लीजिएगा, यहाँ पे टू का स्क्वायर इंटू आर का वैल्यू पचास है और आ, एक मिनट के लिए है, तो ये इसका वैल्यू जो है निकलेगा यहाँ पे चार इंटू पचास इंटू साठ, एक मिनट में साठ सेकेंड होता है, तो ये आपका बारह हज़ार जूल निकलेगा। तो इसमें से आंसर कोई नहीं है, आंसर यहाँ पे बारह हज़ार जूल होगा। सवाल नंबर चलते फोर्टी थ्री पे, धमनी एवं सीरा में रक्त का पीएच मान क्या होता है?
ये क्वेश्चन यहाँ से रहेगा बिल्कुल, तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे बी, धमनी में अधिक और सीरा में कम होता है। धमनी और सीरा में रक्त का पीएच जो वैल्यू होता है धमनी में अधिक और सीरा में कम होता है। अच्छा, रक्त का जो पीएच मान होता है 7.4 होता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 44 पे, फीमर तथा टीबिया फिबुला के बीच कौन सा संधि होता है? फीमर तथा टीबिया फिबुला के बीच कब्जा संधि होता है। क्या होता है? कब्जा संधि होता है। जी हाँ, ये हिंज, ये हिंज ज्वाइंट भी कहलाता है दोस्तों, याद रखेंगे, जिसमें कि घुटना और को, कोहनी अंगुली के पैरों में ये ज्वाइंट होते हैं, उससे बनता है ये, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 45 पे, निम्नलिखित में से व्यावसायिक श्वसन विकार कमर्शियल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर का उदाहरण है। तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे, जी हाँ, क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे आप लोग। जो व्यावसायिक जो है कमर्शियल रेस्पिरेटरी होता है डिसऑर्डर, इसका जो सिलिकोसिस का उदाहरण होता है, ये किसका होता है? सिलिकोसिस का उदाहरण होता है, यानी कि ये सिलिकामयता कहलाता है हिंदी में, ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। और बहुत सारे होते हैं जैसे कि धूल का प्रकार, जैसे कि कोयले का धूल होता है तो उसे एंथ्राकोसिस रोग होता है, सिलिका के लिए सिलिकोसिस होता है, और जो हमारे लौह कण से जो धूल प्रकार निकलते हैं उसे सिडिरोसिस निकल तरह का रोग होता है। गन्ने का धूल जब निकलता है तो उसे बिगोसिस रोग होता है। तो बहुत सारे धूल से आप लोगों को ये बीमारियां हो सकती हैं। भ्रूण अनुपस्थित होता है तो एम्ब्रियो है जो है, तो ये इसमें हमें किसमें होता है भाई, तो याद रखेंगे टेरिडोफाइटस में होता है, ठीक है। तो आंसर क्या कर लेंगे, इट्स सॉरी माफ करेंगे, यहाँ पे ये बोला गया भ्रूण ना, सॉरी यहाँ पे देखिएगा 46 आंसर कीजिएगा। भ्रूण जो है ये अनुपस्थित शैवालों में होता है, मतलब ये उसमें नहीं होता है, ठीक है। शैवाल में हरित लवक पाए जाते हैं और शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 47 पे, क्रेब्स चक्र क्या है? क्रेब्स चक्र क्या है, यानी कि अपचय और उपचय दोनों होता है ये इसमें, तो आंसर सी कर लीजिएगा। माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स चक्र द्वारा ऊर्जा उत्पन्न होता है, ये तो पता है आपको। यह ऊर्जा जो है एटीपी के रूप में उत्पन्न होता है, ये भी पता है। एटीपी यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं इसको, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर 48 दोस्तों, पुरुषों में वृषण कोश शरीर के बाहर क्यों होता है?
बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों सी, ये शुक्राणु निर्माण के लिए सामान्य शरीर के तापमान की तुलना में कम तापमान की आवश्यकता होती है इसमें। C is the correct answer. ठीक है, शुक्राणु जो होते हैं ये नर युग्मक होते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 49 पे, पैतृकता सिद्ध करने के लिए निम्न में से कौन सहायक है? यानी कि आप जो हैं फादर बन रहे हैं, इनमें डीएनए जो आपका है ये आपके बच्चों में जब जाएगा तो यानी कि पैतृकता सिद्ध करने के लिए डीएनए जो है ये अंगुली छाप यानी कि जो डीएनए फिंगरप्रिंट है वो सहायक होता है। ठीक है, आंसर क्या कर लेंगे यहाँ पे आप लोग डी कर लीजिएगा, अंगुली का छाप भी आपका ये पता लगाया सकता है डीएनए। नाक से रुधिर का बहना क्या कहलाता है? बिल्कुल ये कहलाता है दोस्तों एपिटॉक्सिस। क्या कहलाता है? Epistaxis. D is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 51 पे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विद्युत धारा के तापन प्रभाव का उदाहरण नहीं है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे इट्स अ बी, पंखे की कार्यशीलता जो है इसका उदाहरण नहीं है। पंखे की कार्यशीलता विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव से संबंधित है, उसके सिद्धांत से संबंधित है। ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर 52, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का एक हार्डवेयर घटक नहीं है? तो नहीं बोल दिया गया है इसलिए ध्यान रखिएगा इट्स अ बी मेमोरी. ठीक है, मेमोरी नहीं है और मेमोरी कंप्यूटर का एक हार्डवेयर घटक नहीं है, लेकिन कंप्यूटर हार्डवेयर में मुख्य भाग क्या है? ये इनपुट यूनिट होता है, इसका स्टोरेज यूनिट होता है और सिस्टम यूनिट होता है। ठीक है, ये तीन चीजें होती हैं। सवाल नंबर चलते 53 पे, वनों की कटाई के लिए जिम्मेदार प्रमुख कारक में से एक है कृषि। बिल्कुल ये ध्यान रखिएगा, तो कृषि जो है वनों की कटाई के लिए जिम्मेदार प्रमुख कारकों में से एक है। वनों की कटाई का प्रमुख कारण निम्न है, जैसे कि कृषि गतिविधियों का विस्तार होना, पशुपालन गतिविधियां, वनों की कटाई, इंफ्रास्ट्रक्चर का विस्तार होना, या फिर खाद उद्योग या खनन उद्योग कार्यों को करना, ये सारी चीजें। तो यहाँ से आंसर हम डी कर सकते हैं। सवाल नंबर 54, हार्ड डिस्क किस प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है? कंप्यूटर का क्वेश्चन है, आंसर कीजिएगा यहाँ पे। ये द्वितीयक स्टोरेज कहलाता है। ठीक है, याद रखेंगे हार्ड डिस्क जो होता है, और यहाँ पे ये नॉन वोलाटाइल होता है, ये भी ध्यान रखेंगे आप लोग। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 55 पे। दोस्तों इन्वोन्ट्रियल प्लेट पर कोशिका के केंद्र में गुणसूत्रों का संरक्षण माइटोसिस के किस चरण का गठन करता है? तो आंसर कर सकते हैं यहाँ पे आप लोग, it's a C metaphase. Metaphase क्या है? तो गुणसूत्र का छोटा हो जाता है जहां पे कोशिका के मध्य में अवस्थित हो जाता है ये। ठीक है, और जो इक्वेटोरियल प्लेट होता है उस पर कोशिका के केंद्र में गुणसूत्रों का जो संरक्षण होता है या संरेखण होता है ये माइटोसिस, माइटोसिस के मेटाफेज चरण का गठन करता है। C is the right answer. सवाल नंबर 56, विश्व का सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक देश कौन सा है?
तो यहाँ से आंसर कर लीजिएगा, ब्राजील है, D is the right answer, note कर लीजिएगा यहाँ से दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेची नदी किस नदी का सहायक नदी है? मेची नदी जो है महानंदा नदी का सहायक नदी है। महानंदा जो है भारत के पश्चिम बंगाल और बिहार राज्यों से होकर बांग्लादेश में होकर जाने वाली एक नदी है दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे Mahananda is the correct answer. यह गंगा की भी सहायक नदी है, ये ध्यान रखेंगे। तो नहीं बोला गया है यहाँ पे, सॉरी महानंदा जो है मेची की नदी के बारे में पूछा गया तो यहाँ पे आंसर क्या कर लीजिएगा, इट्स अ डी, महानंदा है, ये मेची नदी का सहायक नदी, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक। और ये आपको गंगा का भी सहायक नदी है, तो यहाँ पे दोनों आंसर हो सकता है। ओके ओके माफ करेंगे, यहाँ पे जो है ये महानंदा ही आंसर होगा। गंगा जो है ना, महानंदा की जो है सहायक नदी, मतलब गंगा की सहायक नदी महानंदा है और महानंदा की सहायक नदी मेची नदी है। सवाल नंबर चलते हैं 58 पे, सीमा सड़क संगठन के अंतर्गत आता है। सीमा सड़क संगठन जो है रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अंदर A is the correct answer यहाँ से हो जाएगा आपका। और ये सन 1960 में इसका स्थापना किया गया था। क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। सीमा सड़क संगठन का कार्य सीमावर्ती क्षेत्रों में होता है, जबकि सड़क का निर्माण यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। सवाल नंबर 59, बारी दोआब किसके बीच का क्षेत्र है? बारी दोआब जो है ये ब्यास और रावी के बीच का क्षेत्र है दोस्तों। आंसर क्या कर लेंगे, B is the correct answer, ठीक है। दो नदियों के बीच का उपजाऊ भूमि को हम लोग दोआब कहते हैं और आब का अर्थ होता है पानी, है ना, दो आब यानी कि दो भूमि के बीच का उपजाऊ क्षेत्र, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बारी दोआब आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे। आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 60 का भी यहाँ पे देखिए, दुल्हनों द्वारा पहनी जाने वाली पोटलाई, है ना, पोटलोई जो होता है ये पोशाक किस राज्य से संबंधित है? दुल्हन पहनती है ये पोटलाई जो पो, पोशाक एक तरह का, तो ये पोशाक जो है मणि राज्य से, मणिपुर राज्य से संबंधित है, ठीक है। पोटलोई जो है ये पोशाक विदेश में भी लोकप्रिय हो रही है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा, ये साड़ी का एक पारंपरिक रूप है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 61 पे, मलेशिया की मुद्रा क्या है? तो ये रिंगिट है, याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पे, D is the correct answer, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे करेंसीज के जो है ना आपको लिस्ट मिल जाएगी, जो कि आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा, है ना, क्योंकि करेंसीज के बारे में और राजधानी के बारे में जरूर एक क्वेश्चन रहता है एग्जाम में। भारत में उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, ये एक एम फातिमा बीबी थी, D is the correct answer. सवाल नंबर 63 दोस्तों, क्वेश्चन है यहाँ पे कि यूएन चार्टर का स्थापना दिवस क्या है? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इट्स अ सी, 24 अक्टूबर सन 1945 is the correct answer, note कर लेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा टूर्नामेंट हॉकी से संबंधित है?
तो आंसर कर लीजिएगा 64 का। रंगा स्वामी कप जो है वो हॉकी से संबंधित है। A is the correct answer. Hockey से संबंधित कुछ और भी टूर्नामेंट है, जैसे कि Aga Khan cup, Maharaja Ranjit Singh cup, Dhyanchand cup, Indira Gandhi Barren cup, Nehru cup, Scindia cup, ये हॉकी से संबंधित है। हॉकी जो है हमारे देश का राष्ट्रीय खेल भी है। निम्नलिखित में से कौन सर, निम्नलिखित में से कौन सन इट्स संरचनागत सुविधा यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत नहीं आता है। तो संरचनागत है, संरचनात्मक बोल सकते हैं इसको, ठीक है। इसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर नहीं आता है इनमें से। तो भाई इनमें से हम करते हैं मनोरंजन का क्षेत्र जो है ये नहीं आता है इंफ्रास्ट्रक्चर के तहत। ये आधारभूत संरचनाओं से तात्पर्य है, संरच ये जो है संरचनात्मक सुविधा यानी कि आधारभूत संरचनाओं का एक मेल है, ठीक है, जिसको इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं, ठीक है, जिसमें सड़क, रेलवे, हाई, हा, हा, हवाई अड्डे, बंदरगाह, ऊर्जा, ये सब आते हैं इसमें, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 66 पे, किस स्थान का समुद्र पुत्र कहते हैं? बिल्कुल गंगा सागर को समुद्र पुत्र कहा जाता है दोस्तों, याद रखिएगा। हुगली के निकट 20 किलोमीटर लंबा ये सागर द्वीप है जिसे गंगा सागर के नाम से जानते हैं, ठीक है। आंसर क्या कर लेंगे? C is the correct answer, यहां से आप नोट कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 67 पे, आंसर कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ ने गांधी जी को सर्वोदय के दर्शन का सूत्रपात करने के लिए प्रेरित किया है? तो गांधी जी को सूर्योदय के दर्शन के सूत्रपात अनटू दिस लास्ट पुस्तक ने किया है प्रेरित। ऋग्वेद के प्राचीन वेद हैं ये। C is the correct answer, note कर लीजिएगा। और ऋग ऋग्वेद तो सबसे प्राचीन वेद है हमारा, ये ध्यान रखेंगे। लेकिन गांधी जी को यहाँ पे सर्वोदय के दर्शन के हेतु यहाँ पे सूत्रपात करने के लिए प्रेरित करता है अनटू दिस लास्ट, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 68 पे, गौतम बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश कहाँ दिया था? आंसर कर लीजिएगा, इट्स अ सी, कुशीनगर में। ये तो आप लोगों को पता ही होना चाहिए, बहुत बार बता चुके हैं आप लोगों को, ठीक है। सरस्वती नदी है वहाँ पे, यहाँ पे बुद्ध ने अपना सर्वाधिक उपदेश दिया है। सारनाथ जहाँ पे बुद्ध ने प्रथम उपदेश दिया था, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे सिक्सटी नाइन पे, अमर कवि विद्यापति ने अपने सुललित काव्य की रचना किस शासक की छत्र छाया में की है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, Shiv Singh is the right answer. सवाल नंबर सत्तर, विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन मुगलों के किस भवन में रखा गया था? आंसर कर लीजिएगा दिल्ली के लाल किला का दीवाने आम में। D is the correct answer, यहां से आप लोग नोट कर सकते हैं, ठीक है। मयूर सिंहासन दोस्तों बैठने वाला अंतिम मुगल शासक मोहम्मद शाह था, जो कि रंगीला बादशाह के नाम से भी जाना गया था। सवाल नंबर चलते हैं सेवेंटी वन पे, जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदायों में कब विभाजित हुआ?
तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। A is the right answer, note कर लीजिएगा। प्रथम जैन महासभा पाटलिपुत्र में स्थूल बाहु की अध्यक्षता में हुई थी। सवाल नंबर चलते हैं बहत्तर पे। दिल्ली सल्तनत का शासक जो कि दिल्ली से अपनी राजधानी एक ऐसे शहर ले गया जिसके बाद आगरा नाम से जाना गया। बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे इट्स अ बी यानी कि सिकंदर लोधी, तो आप उत्तर बिल्कुल सही कर रहे हैं, इज द राइट आंसर. सवाल number seventy three, home rule league की स्थापना कब हुई? होम रूल लीग की स्थापना दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध के समय हुई थी, ये ध्यान रखिएगा। B is the correct answer, note कर लेंगे यहाँ से। और ये अप्रैल 1916 में हुई थी। होम रूल लीग की स्थापना बाल गंगाधर तिलक के द्वारा की गई थी, ठीक है। और भारत में होम रूल लीग की जनक एनी बेसेंट थे दोस्तों, याद रखेंगे। सवाल नंबर चौहत्तर पर चलते हैं। राजा साहू का प्रथम पेशवा कौन था? राजा साहू का प्रथम पेशवा बालाजी विश्वनाथ था। 1713 से लेकर 1720 ईस्वी तक का इसका समय काल था, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे ए कर लीजिएगा, is the correct answer. Next, Subhash Chandra Bose ने सन 1943 में आजाद हिंद फौज की कमान किस देश में संभाली थी? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इट्स अ सी सिंगापुर। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। आजाद हिंद फौज का गठन 1 सितंबर 1942 में किया गया था और 1943 में इसकी कमान जो है सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में संभाली थी। साल और सागौन सबसे महत्वपूर्ण पेड़ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये किस तरह का पेड़ है ये आपको आंसर करना है। यहाँ पे जल्दी से आंसर कर लीजिएगा इसका क्वेश्चन नंबर 76 का। साल और सागौन जो है सबसे महत्वपूर्ण जो है पेड़ है पर्णपातीपन, ठीक है। और ये भारत और विश्व के क्षेत्र में करीब 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच की वर्षा जहां होती है वहां ये पाए जाते हैं पर्णपाती वन, ठीक है, 100 से 200 सेंटीमीटर। किस भारतीय शहर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम से रखा गया है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा Nagpur. Nagpur is the correct answer, note कर लीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम से रखा गया है। सवाल नंबर चलते हैं अठहत्तर पे। इनमें से कौन सा संगीत वाद्य यंत्र इंडो इस्लामिक मूल का नहीं है? जी हाँ, veena is the correct answer, D is the right answer. Veena तंत्री वाद्यों का संरचनात्मक नाम है, सरस्वती और नारद वीणा के वादक देव ही है, तो D is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं उन्यासी पे दोस्तों। 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने का निर्णय कांग्रेस के किस अधिवेशन में लिया गया था? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a D Lahore is the correct answer. Note कर लीजिएगा यहाँ से। 26 जनवरी 1950 को ऐतिहासिक कारणों से संविधान लागू किया गया था और भारत को गणतंत्र घोषित भी किया गया था यहाँ पे। सवाल नंबर 80 दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्मक सुमेलित नहीं है?
तो नहीं बोला गया है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो आंसर कर लीजिएगा, पूना सार्वजनिक सभा जो है ये फिरोज शाह मेहता के समय हुआ है अठारह सौ सड़सठ में, ये गलत है, तो ये नहीं है यहाँ पे। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना एम जी रानाडे ने किया था, ठीक है, किसने किया था? एम जी रानाडे ने किया था। और दोस्तों पूना सार्वजनिक सभा जो है पश्चिम भारत की प्रथम महत्वपूर्ण राजनीतिक संगठन भी थी, तो D is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं इक्यासी पे। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा है, जिसका कि क्षेत्रफल क्या है? तो आंसर कर लीजिएगा पचहत्तर हजार वर्ग kilometre. D is the right answer, note कर लीजिएगा यहाँ से। इसका क्षेत्रफल पचहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर है। सुंदरबन का डेल्टा भारत और बांग्लादेश में भी विस्तृत है, यानी कि फैला हुआ है। अरब सागर और फारस की खाड़ी जुड़े हैं कहाँ पे भाई? तो अरब सागर और फारस की खाड़ी जो है हार्मुज जलडमरू मध्य से जुड़े हैं, तो यहाँ से बी उत्तर कर लीजिएगा, इज द करेक्ट आंसर. पाक जलडमरू मध्य बंगाल की खाड़ी और अरब की सागर को जोड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं तिरासी पे। निम्नलिखित में से कौन से स्थान का दैनिक तापक्रम उच्चतर होता है? तो ये याद रखेंगे दोस्तों, इट्स ए दिल्ली का। दिल्ली का दैनिक तापक्रम जो है उच्चतर है, A is the right answer. सवाल नंबर 84 दोस्तों, बद्रीनाथ किस नदी के तट पर बसा है? बद्रीनाथ जो है अलकनंदा नदी के तट पर बसा है, याद रखिएगा। C is the correct answer, यहां से आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 85। टोम, टोम्बोलो, टोम्बोलो जो है स्थलाकृति का निर्माण किस प्रकार, किस प्रक्रम द्वारा होता है? टोम्बलो, टोम्बलो जो है दोस्तों एक सागरीय जल है जिसका जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति होता है, जैसे कि डोलाइन भूमिगत जल द्वारा ये निर्मित भी होता है दोस्तों। तो C is the right answer, एक सागरीय जल है तो नोट कर सकते हैं। सवाल नंबर 86, कॉकपिट ऑफ यूरोप किस देश को कहा गया है? कॉकपिट ऑफ यूरोप, जी हाँ, बेल्जियम को कहते हैं दोस्तों, याद रखेंगे। C is the correct answer, यहां से आप लोग लिख सकते हैं। प्यासी भूमि का देश ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ये ऑस्ट्रिया लिखा गया, ठीक है। प्यासी भूमि का देश ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं, ठीक है। और अग्निद्वीप आइसलैंड को कहते हैं। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 87 पे, पहाड़ के ढलानों पर मुख्य रूप से क्या उगाया जाता है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, चाय उगाया जाता है। पहाड़ों के ढलाव पे मुख्य रूप से चाय उगती है। भारत में सबसे अधिक चाय असम करता है और कहवा का उत्पादन का सबसे अधिक जो राज्य है कर्नाटक है भारत में। भटकल बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? भटकल बंदरगाह कर्नाटक में ही है, याद रखेंगे, C is the correct answer. और भारत में जो मुख्य भूमि से करीब इकसठ सौ किलोमीटर की लंबी तटरेखा पर बंदरगाह की श्रृंखला है, जो कि कुल 226 है, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 89 पे, किस प्रस्ताव को सरकार के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव माना जाता है? सरकार के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव यानी कि स्थगन प्रस्ताव माना जाता है दोस्तों। A is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 90 पे दोस्तों, यदि भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक पर कदाचार तथा असमर्थकता का आरोप लगाया जाता है तो ये पदच्युत होता है। तो 90 का यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा दोस्तों आप लोग। बिल्कुल, यदि भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक पर कदाचार लगता है तथा ये असमर्थकता का आरोप लगाया जाता है तो वह जो पद युक्त जो संसद के दोनों सदनों पर समान यानी कि समावेदन पर लगाया जाता है। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे हम ये कर लेंगे, इज द राइट आंसर. देखिए जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक होते हैं ये महाभियोग द्वारा हटाए भी जा सकते हैं। अनुच्छेद 148 से लेकर 151 के बीच में सीएजी का हम लोग उपयोग करते हैं, जो कि इससे संबंधित है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए सवाल नंबर 91, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में राज्यसभा को एक अधिकार है कि दो तिहाई बहुमत से किसी नई अखिल भारतीय सेवा को स्थगित करता है? तो बिल्कुल यहाँ से आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, A is the correct answer, article 312। Akhil Bharatiya सेवा इनमें किसी बात के होते हैं कि यही होता है कि यदि राज्य सभा में उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों में से कम से कम दो तिहाई सदस्यों द्वारा समर्थित एक संकल्प द्वारा घोषित किया जाता है, तो आर्टिकल 312 का उपयोग यहाँ होता है भाई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 92 पे। यहाँ पे क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका मूल संविधान में समावेशन नहीं था? तो नहीं बोला गया है तो इसलिए आंसर कर लीजिएगा मूल कर्तव्य का। ठीक है, मूल कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था, ये भी अमेंडमेंट में याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 93 पे, mega mango sorry mango shower, mango shower जो है ये किस राज्य के फलों के पकने का सहायक करता है? तो इट्स अ डी. जी हाँ, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैंगो शावर जो है ये कर्नाटक राज्य के फलों के पकने में सहायता करता है। अप्रैल महीने में भारत में पश्चिमी तट पर वर्षा होती है, जिसे कि मालाबार के आम उत्पादन होते हैं और वहाँ के क्षेत्र में आम की बौछार हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन विधेयक द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छह वर्ष से पांच वर्ष कर दिया गया?
तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर में, जिसमें कि लोकसभा का कार्यकाल छह से घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया था। ठीक है, B is the correct answer. SAIL की स्थापना कब हुई थी? ये कंपनी है दोस्तों, याद रखेंगे। तो सेल की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। ठीक है, ये भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड है जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना की गई। तो आंसर ये यहाँ पे ए कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं छियानवे पे। वर्ष 2011 में जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि किस राज्य में हुई थी? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों मेघालय में। A is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं 97 पे। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान किसने कहा था तख्ते लंदन तक चलेगी तेगे हिंदुस्तान की? तो ये कथन किसका है? राष्ट्रीय स्वतंत्रता अठारह सौ सत्तावन के समय दिल्ली की गद्दी पर कौन था? बहादुर शाह जफर, जो कि उन्नीस अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय दिल्ली से नेतृत्व किया था, जिसने कि कहा था कि तख्ते लंदन तक चलेगी तेगे हिंदुस्तान की। तो यहाँ से आंसर क्या कर लेंगे? C is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं अंठानवे पे दोस्तों। आर्थिक विकास का वास्तविक अर्थ, तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय में वृद्धि होना। सवाल नंबर 99 दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे। चलिए, भारत में हिंदू वृद्धि दर किस विषय से संबंधित है? तो हिंदू वृद्धि दर का मतलब यानी कि हिंदू की वृद्धि हो रही है। हिंदू वृद्धि दर का मतलब होता है राष्ट्रीय आय से संबंधित है ये। ठीक है, आंसर ए हो जाएगा यहाँ पे। राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान सेवा का क्षेत्र है और भारत का सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य कौन सा है? तो गोवा है। ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संस्थान विभिन्न देशों को अल्पकालीन ऋण प्रदान करता है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यह है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। जी हाँ, अल्पकालीन यानी कि छोटे समय के लिए आपको लोन देता है ये आईएमएफ। यानी यहाँ पे आईएमएफ जो है दोस्तों सदस्यों का जो सदस्य देशों का भुगतान संतुलन में सहयोग करता है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी में है। और आईएमएफ जो है दोस्तों इसका स्थापना कब हुआ था? तो 27 सितंबर सत्ताईस सॉरी सत्ताईस दिसंबर सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था। तो ये ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, इंडियन इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कहते हैं इसको। ठीक है, तो A is the right answer. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने देखे 100 प्रश्न जिसका कि उत्तर आप लोगों को यहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना होगा। वीडियो पसंद आएगा तो लगातार ये सेट आप लोगों को दिया जाएगा, आप लोगों के इंटरेस्ट पे ही आधारित है ये। जितना इंटरेस्ट दिखलाइएगा उतना ज़्यादा सेट आपको यहाँ से लेकर आएंगे इस सीरीज का। धन्यवाद, मिलेंगे आपसे कल सुबह नौ बजे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।